हेलो और वेलकूम बाक, I am Dr. राहिल चौधरी, I am Dr. Catract and Refractive Surgeon आज की वीडियो में डिसकस करेंगे कि आँखों की जो कॉमन प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे खुशकी, लाली, पानी आना, आँखों से डिस्चार्ज निकलना, आँखों में गंद निकलना, आँखों में दर्द होना, या आँखों में ठकावट लगना इस तरह की जो problems होती है उन problems में आँखों में कौन सी drop डालनी चाहिए देखिए आपको ये समझना बहुत जूरी है कि ये वीडियो मैं सरफ information के लिए बना रहा हूँ कोई भी drop डालने से पहले आपको अपने eye doctor से जरूर मिलना चाहिए और उसकी सेला लेके ही इन drops का यूज़ करना चाहिए तो आईए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो अगर आप computer, mobile phone, laptop से ज़्यादा काम करते हैं या धूब गर्मी में ज़्यादा निकलते हैं या रात के समय आपको आँखे fresh नहीं लगती हैं आँखे सुखी ही लगती हैं आँखे ठकी भी लगती हैं या ऐसा लगता है कि आँखे की चिपकी लग रही ह routine हो या ऐसा लगता है कि आंखों के अंदर मिनदा कुछ रेध भरी हो कुछ चुब रहा हो तो अगर इस type की feeling आ रही है, आंखे dull लग रही है, आंखे fresh नहीं लग रही, तो इसका मतलब आपके आंख में dry ice की problem है, उसके लिए आप एक अच्छा lubricating drop यूज कर सकते हैं, कुछ lubricating drop जैसे ecofab हो गया, terra lube हो गया, aqua lube हो गया, eco tears हो गया, refresh liquid gel ये refresh tears हो गया, आपका sustain हो गया option action हो गया, eco moist हो गया, इस तरह के जो है lubricating drops आजकल market में available है, इनको दिन में आप 4-5 बार डाल सकते हैं और आप बहुत comfortable हो जाएंगे, अगर फिर भी दिक्कत persist कर रही है, आपको फिर भी काफी दिक्कत लग रही है, तो कुछ तरह के lubricating gels भी आजकल available हैं, जैसे gentle gel हो गया, य वह भी dry iron में बहुत madudd करता है, तो अगर आपको खुझली पानी या लाली की समस्या हो रही है, या अगर आप सुबह उटते हैं तो आंके लाल हो रही होती है, नहाने के बाद आँके लाग हो जाती है, या फिर सुबह हांग़ोर में उटते हैं तो आंके लाल या फ्रेश बिसके लिए आँखों में झुजटी लगती है पानी निकलता रहता है तो उसके लिए आप इन में से कोई डॉप कर सकते हैं आई लेकिन अगर तीन-चार दिन यूज करने के बाद भी प्रॉब्लम पसिस्ट कर रही है तो मतलब आंखों में अलर्जी जादा है उसके लिए आपको अपने आई डॉक्टर से जुरूर मिलना चाहिए उससे कंसर्ट करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में यूजिली ओलो पैड़ इस तरह के कॉंबिनेशन चलाया जाते हैं जो आपको करीब एक हफते में प्रॉपर रिलीव दे देते हैं तो अगर आपकी आँखे बहुत जादा लाल हो रही है यह आँखे सूजी भी लग रही है यह आँखों में से डिस्चार्ज निकल रहा है कच्रा निकल रहा है यह स जैसे बहुत तरह की कीτο मॉक्स हो घईी आपकी गैटी लग सोगई आपकी वीगा मॉक्स हो गई अ कत्री जाए यह आपकाटर की ऐंट लॉप कमकें बसे पोचों रहे हैं यह गरं 55 perspectives 8 Hide से अव्यक्षिवें में लेकिर आए धाए की। आक में कुछट जाये जैसे आँख में कुछ मच्छर गिर गया या आँख में कुछ पार्टिकल चला गया या मिट्टी गिर गई अगर आँखों को वाश करने की जूरत पड़ती है तो इस तरह की सिचुएशन में वाश करने के बाद आँटिबाटिक ड्रॉप्स डालना बहुत जूरी होता है ताकि इन्फेक्शन ना हो अगर आपको किसी नाखून से चोट लग गई या जानवर के नाखून से, जानवर की पून्च से या किसी के सींग से, या पत्ती से चोट लग गई अगर इस तरह की सिचुएशन आँख में होती है कि आँख छिल जाए या जैसे गन्ने के चिलके से छिल जाती आँख कभी-कभी तो ऐसी सिचुएशन में अंटी-फंगल ड्रॉप्स का यूज़ करना भी बहुत जूरी है क्योंकि अगर आप यूज़ नहीं करेंगे उनको तो आँखों में फंगल अलसा बनने की प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपके सिर में डांड्रॉफ है और वो डांड्रॉफ आपकी पल्कों पे गिर रही है तो हो सकता है पल्कों में खुजली हो पल्के जढ़ना शुरू हो जाएं तो ऐसी सिच्वेशन में आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप पहले अपने सिर की जो डांड्रॉफ है उसको ठीक करें और उसके बाद पल्कों में एक स्पेशल तरह की ओंट्मेंट होते हैं जिसको हम कहते हैं क्लोरोकॉल एच उसको लगाएं दिन में दो बार अगर आपके डॉक्टर ने आपको काले मोतिय की प्रॉब्लम बताई गया है तो काले मोतिय जैसे मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ ग्लुकोमा को कहते हैं और उसमें ड्रॉब्लम चलती है जो आपके आँंखो का प्रैशर जू है वह कम करती है तो उसमें कुछ इस ब्ररमिनिदीन हो गया ट्रावर्टन हो गया यह टिमल लॉल हो गया या simbrinza हो गया या kombi gun हो गया इस तरह की drops जो है ये काले मोतिये में चलाई जाती है तो एक बात जाननी बहुत जोरी है कि अगर आंखों को साफ करना है तो कभी भी किसी कपड़े से हांकी से टीशू से साफ नहीं करनी चाहिए इस तरह की sterile eye wipes आजकल available है हर pharmacy के दुकान पर हर chemist के दुकान पर और इस तरह की wipes जो होती है वो sterile होती है बिल्कुल साफ होती है तो इसी तरह की wipes से आँखों को साफ करना चाहिए ताकि आँखों में और कोई infection ना हो तो commonly यही drops use करे जाती है आई में लेकिन मैं फिर से आप से कह रहा हूँ कि अगर आँख में कोई भी problem हो तो खुद यह drops करीद के ना डालें हमेशा अपने eye doctor से पहले discuss करें क्योंकि इन drops का side effect भी हो सकता है तो एक doctor ही है eye doctor जो आपको properly guide कर सकता है कि कोंसी drop कब किस तरह से use कर नीचे है तो उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और काफी knowledge मिली होंगी कि आँखों के लिए क्या क्या दवाई आवेलेबल हैं तब तक के लिए thank you very much for watching this video and I'll be back soon